सुप्रभात, सभी को नमस्कार, सभी का स्वागत भारतीय योग संस्थान वेस्ट एनक्लेव जिला से चलाई जा रही सुंदर लाइव योग कक्षा में। बड़े हर्ष का विषय, आज हमारे साथ श्रीमान सुक्रम पाल जी अपनी धर्मपत्नी के साथ सुंदर योग साधना करके दिखाएंगे। मैं आज अपने होम टाउन में आया हुआ हूँ। एक बार पहले भी आपने सुंदर साधना का प्रदर्शन देखा है, तो आइए शुरुआत करते हैं सूक्ष्म क्रियाओं से श्रीमान सुक्रम पाल जी के साथ और उनकी धर्मपत्नी के साथ। चलिए जी, दोनों पांव सामने, दोनों हाथ पीछे रखें, अधिक से अधिक पंजों को आगे पीछे करना प्रारंभ कर दें। करें जी, करते जाएं अधिक से अधिक। इस प्रयास में घुटने बिल्कुल भी ना उठें। करिए जी, करिए। चेहरे पर प्रसन्नता। अब दोनों पांव एक साथ गोलाकार घुमाएंगे। इस प्रयास में भी घुटने ना उठें। अधिक से अधिक घेरा बनाना है, स्पीड थोड़ी कम हो ताकि अधिक से अधिक मांसपेशियों पर सुंदर प्रभाव आए। अब विपरीत दिशा से करेंगे रिवर्स। बहुत बढ़िया, करते जाइए, करते जाइए। अब दोनों पांव को एक फीट खोल दें। दोनों पांव के अंगूठे एक साथ आसन के ऊपर स्पर्श करें, जैसे कॉपी को खोलते हैं, बंद करते हैं। जब बाहर की ओर जाए, छोटी उंगली आसन को टच करे। जब अंदर को आए तो दोनों पांव के अंगूठे एक साथ आसन को टच करें। करते जाएं जी। अब दोनों पांव को मिला लीजिए। एक बार राइट पांव शरीर के साथ टच हो, एक बार लेफ्ट पांव शरीर के साथ टच हो। करिए जी। हाथों का सहारा लेकर कोशिश जरूर करें कि एड़ी मेरी आस शरीर को टच हो। घुटने का जोड़ प्रभाव में आएगा। करेंगे जी, सब करेंगे। बिना समय गंवाए कीजिए। सूक्ष्म क्रियाएं बहुत ही महत्वपूर्ण। अब दोनों पांव से एक साथ करेंगे जी, दोनों पांव से एक साथ करेंगे।
वेरी गुड, करते जाइए, करते जाइए। आ जाएंगे वापस। पाँव को थोड़ा रिलैक्स करें। सामान्य श्वास। राइट पाँव को मोड़कर लेफ्ट पाँव के ऊपर रखें। दोनों हाथों का स्टैंड बनाकर झूला झुलाएंगे। लेफ्ट से राइट, राइट से लेफ्ट। लेफ्ट पाँव के पंजे को तान कर रखेंगे। करेंगे जी, करेंगे। कोशिश जरूर करें लेफ्ट पाँव का जो पंजा है वो तना रहे सामने, घुटना दबा रहे, एड़ी की ऊंचाई घुटने के समान हो। अब आएंगे वापस। इसी क्रिया को लेफ्ट पांव से मोड़कर करेंगे। बाईं टांग मोड़िए और दोनों हाथों से पांव को दाएं से बाएं, बाएं से दाएं करते जाइए, करते जाइए। बहुत बढ़िया। कोशिश कीजिए एड़ी की ऊंचाई भी घुटने के समान हो, बराबर हो। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा कर रहे हैं सब लोग। अब आ जाएंगे वापस। पाँव को पुनः सीधा करें, हल्का विश्राम लें। अब दोनों पांव निकट लेकर आए शरीर के। दोनों हाथों से पंजे को क्लैंप करके बटरफ्लाई करेंगे, तितली आसन। कोशिश कीजिए गर्दन कमर सीधी रखकर करें हम। कोशिश कीजिए घुटने थाई आसन के निकट पहुंचे। कोशिश कीजिए चेहरे पर लगातार खुशी का एहसास। बार बार एड़ियां आगे जाने का प्रयास करती हैं, लेकिन आपने कोशिश करनी है कि उन एड़ियों को आगे ना जाने दें। पूरे प्रयास के साथ करते जाइए। बहुत बढ़िया। करेंगे, करेंगे, करेंगे।
आधा किलो उसमें एक किलो आ जाएंगे दोनों।
सभी करिए जी, बिना समय गंवाए करिए।
पतीले में उसमें
धीरे धीरे आ जाएंगे वापस। पाँव को सीधा कर दें। पुनः विश्राम, पुनः सामान्य श्वास, हाथों का स्टैंड, बिल्कुल रिलैक्स हो जाएं।
पर्ची दे दो, मैं ले आता हूँ।
पद्मासन, एड़ी पंजे मिलाएं। पहले राइट लेग को मोड़कर नाभि के निकट बाईं ओर स्थित करें। बाईं टांग को मोड़कर नाभि के निकट राइट साइड में स्थित करें। दोनों हाथ ज्ञान मुद्रा में, आंखें कोमलता से बंद। जिनसे पद्मासन ना लगे अपनी सुविधा के हिसाब से बैठेंगे। रीढ़ को, गर्दन को बिल्कुल सीधा करें।
आंखें कोमलता से बंद, गहरे लंबे श्वासों का अभ्यास। बड़ी सहजता के साथ धीरे धीरे श्वासों को छोड़ना, धीरे धीरे श्वासों को भरना। दोनों ही अवस्थाओं में कुछ पल रुकना। कुछ ही देर में आप महसूस करेंगे मन हमारा धीरे धीरे शांत होता हुआ। योग के प्रति रुचि उत्पन्न होती हुई लगातार मुस्कान। आइए परमपिता परमेश्वर का सुंदर नाम ओम का उच्चारण करें तीन बार। तत्पश्चात गायत्री मंत्र। सभी की आवाज आएगी, पूरे परिवार के साथ मिलकर बोलेंगे। गहरा लंबा श्वास लीजिए। तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। हे प्राण पवित्रता और आनंद के देने वाले प्रभु, आप सर्वज्ञ और सकल जगत के उत्पादक हैं। हम आपके उस उत्तम पाप विनाशक व ज्ञान स्वरूप तेज का ध्यान करते हैं जो हमारी बुद्धियों में प्रकाशित रहता है। आप सदैव हमारी बुद्धियों में प्रकाशित रहें और हमें सत्कर्मों की ओर प्रेरित करते रहें। मुस्कुराते हुए दोनों पांव को सीधा करें, पद्मासन खोलें, हल्का सा पांव को सामान्य कर लें, विश्राम दे दें, हिला डुलाकर सामान्य श्वास।
चलिए जी, अब आसन के ऊपर बिना सहारा लिए खड़े हो जाएंगे जी। कोशिश करेंगे खड़े होने की, कुछ सूक्ष्म क्रियाएं करेंगे। चलिए जी, सबसे पहले हाथों को चलाएंगे। गोल गोल अपने हाथों को घुमाना प्रारंभ कीजिए, दोनों हाथ एक साथ। बहुत बढ़िया। गर्दन को सीधा रखकर करें। कोशिश करें कोहनियां बिल्कुल भी ना मुड़े। कोशिश करें बड़े से बड़ा घेरा बने। अब इसी क्रिया को करेंगे दूसरी साइड से।
पानी पी के आऊंगी।
अब दूसरी साइड से भी कीजिए, करते जाइए, करते जाइए। वापिस हल्का विश्राम ले लें, सामान्य श्वास, मुस्कुराते रहें। थोड़ा अपने पाँव को भी चलाएंगे, मोड़िए पाँव को और थोड़ा-थोड़ा हाथ को भी चलाइए। करिए जी, करिए। कोशिश कीजिए आपकी एड़ी आपके हिप्स को टच करे ताकि घुटने पर पूरा प्रभाव आए। हाथ को भी चलाते जाइए, चलाते जाइए, खोलते जाइए, उंगलियों को बंद करते जाइए। वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। आ जाएंगे वापस, सामान्य श्वास। पीटी की एक्सरसाइज करेंगे जी, सभी प्रयास करेंगे। दोनों पांव में कंधों के समान दूरी बना लें, दोनों हाथ सामने ले लें। पहली स्थिति कंधे के सामने, एक, अब दो आकाश की ओर, तीन बगल से, चार शरीर के साथ। अब मेरी आवाज पर चलेंगे। एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार। करते जाएं। एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार। वापस हल्का विश्राम। शरीर में आई हुई गर्मी को महसूस करें, लगातार मुस्कुराते रहें।
चलिए जी, हाफ बेंडिंग करेंगे, अपनी क्षमता को ध्यान में रखकर करेंगे। दोनों हाथ कंधे की सीध में, पाँव में सुविधाजनक दूरी, हथेली का रुख पृथ्वी की ओर। गहरा श्वास भरें और श्वास छोड़ते हुए घुटने को मोड़कर थोड़ा थोड़ा जितना हो सकता है उतना करें बस। हथेलियां पृथ्वी की ओर रहेंगी, भुजा कंधे की सीध में रहेगी और प्रभाव के साथ जुड़ें, महसूस करें प्रभाव को। देखिए प्रभाव को, घुटने के ऊपर बहुत ही अच्छा असर। वेरी गुड जी, बहुत बढ़िया। सुक्रम पाल जी आज हमारे साथ जुड़े हैं। धीरे धीरे आएंगे वापस, पुनः दोनों हाथ नीचे, थोड़ा विश्राम ले लें, सामान्य श्वास। आइए जी, त्रिकोण आसन का अभ्यास करेंगे। दोनों पांव में कंधों से थोड़ा सा ज़्यादा फासला बना लीजिए। दोनों हाथ शरीर के साथ, पांचों उंगलियां मिली हुई। अब श्वास भरते हुए राइट पांव हाथ को धीरे धीरे ले चलें आकाश की ओर, कान के साथ। खींचे ऊपर एक बार भुजा को, लंबाई दीजिए, श्वास भरकर और श्वास छोड़ते हुए बगल से लेफ्ट साइड में झुकेंगे। बगल से झुकना है जी, थोड़ा हो थोड़ा करें, ज़्यादा हो ज़्यादा करें, लेकिन जितना करें सही करें बस। कलाई सीधी रहे, घुटने मुड़े नहीं, शरीर आगे की ओर टिल्ट ना हो। बहुत बढ़िया जी, ये देखिए दोनों की बहुत ही सुंदर स्थिति, बड़ी अच्छी सिमेट्री, बहुत अच्छा प्रभाव आपकी बगल में नाभि के राइट साइड में आ रहा है। रुकना है आपने जी, रुकने से ही फायदा होना है। एक बार गहरा लंबा श्वास भरें और श्वास छोड़ते हुए धीरे धीरे आएंगे मध्य में। एक बार फिर से खींचे ऊपर और तानते हुए भुजा को नीचे लेकर आएंगे, नीचे लेकर आए। अब इसी क्रिया को करेंगे दूसरी साइड से। लेफ्ट हैंड को तानते हुए लेकर चलें आकाश की ओर। भरिए गहरा लंबा श्वास और श्वास छोड़ते हुए धीरे धीरे बगल से राइट साइड में झुकेंगे अब की बार। वेरी गुड जी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। कलाई को सीधा रखना है जी, भुजा को कान के साथ सटा के रखना है। सामान्य श्वास में रुकें और महसूस करें बंद आंखों में कहां पर असर आ रहा है। करिए जी, करिए करिए, फायदा करने से ही होगा।
बहुत बढ़िया। धीरे धीरे श्वास भरते हुए आएंगे वापस, भुजा को खींचेंगे और श्वास छोड़ते हुए भुजा को नीचे ले लें, तान साइड से ही। थोड़ा विश्राम ले लें, सामान्य श्वास, रिलैक्स। पाँव में सुविधाजनक फासला, थोड़ा बिल्कुल सामान्य हो जाए, अपने आप को सामान्य कर लें। चलिए जी, एक और क्रिया करते हैं, फिरकी सी चलाएंगे। दोनों हाथ अपने चेस्ट के निकट रखें और थोड़ा सा हाथों को पीछे लेकर जाएं। फिरकी चलाएंगे इस प्रकार से। करिए करिए करिए, एक बार हाँ करते जाइए, पीछे की ओर झटके से लेकर जाएंगे जी। वेरी गुड, बहुत बढ़िया इसका असर आता है कंधे के ऊपर, चेस्ट के ऊपर। गर्दन सीधी रखकर पूरी मस्ती के साथ करते जाएं जी, करते जाएं। प्रभावित होते हुए कंधों को महसूस करें। धीरे धीरे आ जाएंगे वापिस, सामान्य श्वास, आंखें कोमलता से बंद। तीन बार उठक बैठक करेंगे, जबरदस्ती नहीं करेंगे, हो तो ही करेंगे। एक, वापिस, दो, वापिस, तीन। रुकेंगे अब की बार, हल्का सा रुकिए, सामान्य श्वास में रुकिए। बहुत बढ़िया, वापिस, दोनों हाथ नीचे, रिलैक्स। श्वास को बिल्कुल सामान्य कर लें, थोड़ा ढीला छोड़ दें। सूर्य नमस्कार का अभ्यास करेंगे जी। सुंदर सुंदर क्रियाएं आपने की, पूरा शरीर हमारा वार्म अप हुआ। चलिए जी, आसन के अगले हिस्से पर आ जाएं। एड़ी मिला लें, पंजे खोल दें। पूरा सूर्य नमस्कार अपनी क्षमता के हिसाब से करेंगे। जबरदस्ती कोई भी क्रिया में ना हो, कोई क्रिया ना कर पाए उससे पहले की या बाद की क्रिया में रुक सकते हैं आप। चलिए जी, पहली क्रिया प्रणाम मुद्रा। दोनों हाथ छाती के निकट, पांचों उंगलियां मिली हुई, अंगूठे का मूल छाती के नीचे गड्ढे वाले स्थान पर। सहज भाव से आज्ञा चक्कर को निहारिए। मुस्कुराते हुए जहां तिलक लगाते हैं, बिंदी लगाते हैं, वहां पर देखना। आइए भगवान सूर्य का मंत्रोच्चारण द्वारा आह्वान करें। पहले मेरी आवाज आएगी, फिर मिलकर परिवार के साथ आप बोलेंगे। ओम मित्राय नमः।
ॐ मित्राय नमः।
श्वास भरते हुए दोनों भुजाओं को ले चलें आकाश की ओर। तानिए अधिक से अधिक। कलाई को सीधा रखकर अधिक से अधिक पीछे की ओर थोड़ा सा आर्क बनाएंगे। कंधों सहित गर्दन का पीछे की ओर थोड़ा प्रेशर बनाएंगे। बहुत बढ़िया। घुटने ढीले नहीं पड़ेंगे जी, पांचों उंगलियां मिली रहेंगी। बहुत बढ़िया जी। देखिए कितना सुंदर आपके सामने प्रदर्शन। आज हमारे साथ सीनियर सिटीजन्स कपल जुड़ा हुआ है। कितनी सुंदर साधना दोनों की। एक बार गहरा श्वास भरें, श्वास छोड़ते हुए कमर से आगे झुकेंगे, कमर से झुकेंगे जी। जितना हो उतना करें, लेकिन घुटने को बिल्कुल भी ना मुड़ने दें जी, क्योंकि घुटना अगर मुड़ेगा तो पूरा लाभ आपको नहीं मिल पाएगा। प्रयास जरूर करें जी। ये देखिए जी, उंगलियां भी आसन से छू गई हैं। बहुत बढ़िया जी सुक्रमपाल जी, बिल्कुल देखिए पांव बिल्कुल सीधा है, कमर से का उपयोग कर रहे हैं। बहुत बढ़िया जी। ये देखिए जी, बहुत बढ़िया। आपके भी देखिए उंगलियां पूरी तरह आसन से छू गई हैं। अब दोनों हाथ आसन पर सटाएंगे और राइट पांव को पीछे लेकर जाएंगे। जितना संभव हो सके पीछे लेकर जाएं जी, कोशिश करें। बहुत बढ़िया, करिए करिए करिए, बहुत बढ़िया कर रहे हैं। ये देखिए साइड से आपको दिखा रहा हूँ, कितनी सुंदर स्थिति। करिए जी करिए। कमर नीचे से नीचे, गर्दन पीछे से पीछे, प्रयास जरूर करना है। वेरी गुड जी, बहुत बढ़िया। दूसरा पांव भी लेकर चलें। एड़ी आसन पर लगाने की कोशिश, ठुड्डी कंठकूप में, पांचों उंगलियां लगातार मिली हुई हैं। बहुत बढ़िया। ये देखिए कितनी सहजता के साथ पूरे पांव की आसन पर शरीर की वी शेप है। बहुत बढ़िया। क्रैम्प की प्रॉब्लम दूर, थायराइड ग्रंथियां प्रभाव प्रभावित। यहीं से आ जाएंगे पैरेलल, पूरा शरीर एक लाइन में लेकर आइए और सहजता से रुकिए। पूरे शरीर का वजन आपका हथेलियों पर हो, पंजों पर हो। एक लाइन में पूरा शरीर, कंधों में मजबूती आती हुई।
रुकना सहजता के साथ, बिना किसी तनाव के। क्रम से लगाएंगे पहले घुटने, नाभि को संकुचित करते हुए वक्षस्थल, अंत में फोरहेड, माथा, अष्टांग प्रणाम। आठ अंग धरती माँ को स्पर्श करते हुए माँ की गोद में विशेष सुकून मिलता हुआ, विशेष आनंद की अनुभूति। अनाहत चक्कर पर ध्यान होना चाहिए इस वक्त आपका। बहुत बढ़िया जी, बहुत ही बढ़िया। हथेलियों पर दबाव बनाते हुए आगे से धड़ को खोल दें, पीछे की ओर लेकर जाएं। पीछे से पांव नहीं खोलेंगे जी, पांव आपके लगातार मिले रहेंगे। कोशिश कीजिए जी, पांव लगातार। बहुत बढ़िया, सभी साधक बहुत अच्छा कर रहे हैं। आज मैं अपने होम टाउन से श्रीमान सुक्रम पाल जी अपनी धर्मपत्नी के साथ देखिए कितनी सुंदर साधना आपको करके दिखा रहे हैं। उनकी सुंदर वाटिका के अंदर ये सुंदर साधना हो रही है। वेरी गुड जी। श्वास भरते हुए पीछे से भी धड़ को उठा दें। अब सारी स्थितियां रिपीट होंगी। ये आठवीं स्थिति आ गई अब। बहुत बढ़िया, ये देखिए जी कितनी सुंदरता के साथ। वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। लगातार एड़ियों का स्पर्श आसन के ऊपर है जी। लगातार ठुड्डी कंठकूप में है जी। अंगूठा उंगली के साथ मिला रहे, गैप बिल्कुल भी ना आए। कंधों को मजबूत होते हुए महसूस करें। आत्मविश्वास बढ़ता है। यहीं से राइट पांव को आगे लेकर आएंगे। एक बार में आ जाए अति उत्तम, अन्यथा दूसरी बार में प्रयास करेंगे। कमर को नीचे की ओर दबाएंगे, गर्दन को पीछे की ओर उठाएंगे। कोशिश जरूर करें पीछे वाले पांव का घुटना हवा में रहे। कोशिश करनी है जी आपने। पूरी हथेली जमाइए आसन पर ताकि एक्यूप्रेशर के लाभ ले पाएं आप। रुकना है जी, फायदा रुकने से ही होगा। बार बार ऐसा संदेश दीजिए अपने आप को। दूसरी टांग भी आगे। फिर से एक बार कोशिश कीजिए, अपनी बीस उंगलियां एक लाइन में आए, कोशिश करनी है। इसके लिए घुटना सीधा रहे, नाभि का संकोचन करना है आपने। बहुत बढ़िया।
करत करत अभ्यास के जड़मती होत सुजान। देखिए जी, अभ्यास के द्वारा कितनी बढ़िया साधना आपके सामने दिखाई जा रही है। यहीं से श्वास भरते हुए कमर को सीधा करेंगे, आराम आराम से करेंगे, भुजा को कान के साथ लगाकर करेंगे। खींचिए भुजाओं को एक बार, लंबाई दीजिए अधिक से अधिक, पीछे की ओर थोड़ा सा प्रेशर बनाएंगे कंधों का, गर्दन का। करिए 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 करिए, बहुत बढ़िया। कलाई सीधी रखनी है आपने जी, कलाई को नहीं मोड़ना बिल्कुल भी। थोड़ा सा पीछे की ओर प्रेशर बनाना है अपने कंधों का, थोड़ा आर्क बनाना है। 206 हड्डियां, 72,000 मांसपेशियां प्रभाव में है। देखने में कितनी सरल सी क्रिया, लेकिन कितना प्रभाव देने वाली क्रिया। एक बार गहरा लंबा श्वास लीजिए और श्वास छोड़ते हुए कमर से आगे की ओर श्वास छोड़ते हुए दोनों भुजाएं प्रणाम मुद्रा में, प्रणाम मुद्रा में ले आए। यहीं पर प्रणाम मुद्रा में आज्ञा चक्कर को देखिए, शरीर में आई हुई ऊर्जा को देखिए, प्रकाश की अनुभूति करें, मुस्कुराते रहें। मुस्कुराते हुए दोनों हाथ नीचे, बंद आंखों में धीरे से अपने आसन पर बैठ जाएं और शवासन में लेट जाएं। सर मेरी ओर रहे, पांव दूसरी ओर रहे। बिल्कुल शिथिल शरीर छोड़ दें। अब अब कोई भी हिलडुल ना हो जी। मन की आंखों से अपने पूरे शरीर का मानसिक अवलोकन करेंगे। दोनों पांव में करीब एक फीट की दूरी हो, दोनों हाथ शरीर से करीब आधा फीट हटे हुए हों। सामान्य श्वास लेते रहें, छोड़ते रहें। चलिए जी, चेतन अवस्था में आएंगे।
मिलाएंगे दोनों पांव। एक बार लेट करके ताड़ासन करेंगे। दोनों हाथों को तानते हुए लेकर चलें पीछे सर की ओर और श्वास भरते हुए हाथों को पांव को विपरीत दिशा में खींच दें। खींचिए जी, अधिक से अधिक खींचिए, भरे हुए श्वास की क्रिया और बाद में सामान्य श्वास में रुकें, लेकिन खिंचाव लगातार बना रहे। बहुत बढ़िया। ये लेट कर ताड़ासन कर रहे हैं। यहीं से आ जाएंगे वापिस, हल्का सा विश्राम ले लें, रिलैक्स। हाथों को आगे ले लें, पंजों को ढीला छोड़ दें। यहीं से राइट साइड में करवट लेंगे और उठ करके अपनी दाहिनी ओर से करवट लेते हुए बैठ जाएं जी। चलिए जी, कोण आसन का अभ्यास करते हैं। दोनों पांव सामने, दोनों हाथ कोई कोई दोनों हाथ पीछे रखें। हथेलियों पर, एड़ियों पर पूरे शरीर का भार डालते हुए मध्य भाग को धीरे धीरे ऊपर उठाना प्रारंभ करें। कोण आसन। कोशिश करें अपने पंजों को आसन पर लगाने की, लगे ना लगे लेकिन आपने प्रयास जरूर करना है। वाह जी वाह, ये देखिए बहुत ही बढ़िया जी, दोनों का इतना सुंदर प्रदर्शन, वेरी गुड जी, बहुत बढ़िया। कंधों में मजबूती आती है। रुकना है, फायदा रुकने से ही होगा बस। ये आपने पूरी तरह से अपने आप को संदेश देते रहना है। श्वास छोड़ते हुए आराम आराम से वापस आए। समय वापसी में भी थोड़ा लगाना है। कभी भी शरीर को एकदम से ना छोड़ें। पुनः विश्राम लें, पंजों को ढीला छोड़ें, हाथों का स्टैंड है। हर आसन के बाद खुद के ऊपर गर्व महसूस हो, उसके प्रभाव के साथ जुड़ना, उसके प्रभावित अंग की खुशी को देखना।
पुनः एक बार <clears throat> मन बनाएंगे, एड़ी पंजे मिलाएं, दोनों हाथ राइट साइड में रखें, दोनों पांव लेफ्ट साइड से मोड़ते हुए वज्रासन में आ जाएं जी। दोनों घुटने मिले हुए, हथेलियां घुटनों के ऊपर, रीढ़ स्वतः ही सीधी। एकमात्र ऐसा आसन है जो किसी भी समय किया जा सकता है। जनरली आसन भोजन के बाद तुरंत बाद नहीं करने होते, दो तीन घंटे का कम से कम गैप चाहिए होता है, लेकिन इस आसन को आप तुरंत बाद कर सकते हैं और तुरंत बाद करने पर इसका ज़्यादा लाभ मिलता है। डाइजेशन बढ़िया होगा आपका, आपके हृदय को, मस्तिष्क को अधिक मात्रा में रक्त की आपूर्ति होगी। लंबी सैर के सारे फायदे आपको मिल जाएंगे केवल और केवल बैठने से ही। तो क्यों ना इसका अभ्यास किया जाए, अपनी दिनचर्या में इसको ज़रूर इंक्लूड किया जाए। और एक फ़ायदा और होगा, अगर हम इसका अभ्यास करेंगे बच्चों के ऊपर सुंदर प्रभाव आएगा, उनको प्रेरणा मिलेगी, बच्चे भी आपके साथ बैठना प्रारंभ कर देंगे। उष्ट्रासन, घुटनों के ऊपर खड़े हो जाएंगे, अपनी क्षमता के अनुसार करेंगे, जबरदस्ती नहीं। दोनों घुटनों में कंधों के समान दूरी, दोनों हाथ कमर पर रखें, पंजों को भी खोलें पीछे से। अब अपने हाथों से अपने कमर को दबाते हुए धीरे धीरे पीछे की ओर बैंड करना शुरू करें। जरूरी नहीं कि आपने पूर्ण स्थिति तक जाना ही जाना है, जितना संभव हो सके उतना करना है बस। ध्यान रहे कि मेरे हिप्स पीछे ना जाएं, क्योंकि फायदा तभी मिलेगा जब हिप्स मेरे लगातार सीधे रहेंगे, घुटने से लेके नाभि तक का भाग सीधा। अब जो साधक पूर्ण स्थिति में जाना चाहें अपनी हथेलियों से अपने तलवों को पकड़ सकते हैं। केवल कोशिश करनी है जी, जबरदस्ती नहीं करनी है बिल्कुल भी। बहुत बढ़िया, वेरी गुड जी, बहुत सुंदर साधना का प्रदर्शन आपके सामने चल रहा है जी। वेरी गुड जी, बहुत ही बढ़िया लग रहा है। हमारे युवा साथी जैसा आपके सामने अभ्यास करते हैं उससे कम नहीं है जी बिल्कुल भी।
धीरे धीरे आएंगे वापिस, बिल्कुल आराम आराम से वापिस आएंगे। कभी भी उष्ट्रासन में जब वापिस आएं एकदम जल्दबाजी ना करें। पुनः एक बार वज्रासन में बैठ जाएं, मुस्कुराते हुए बैठ जाएं, सामान्य श्वास में बैठ जाएं, आंखें बंद हों, लगातार एहसास हो ईश्वर की कृपा से इतनी बढ़िया साधना हम लगातार कर रहे हैं, इन विपरीत परिस्थितियों में भी कर रहे हैं। मंडूक आसन, दोनों हाथों की मुट्ठी बनाकर नाभि के दाएं बाएं रखें। गहरा लंबा श्वास भरें, नाभि के निकट रखनी है, गहरा श्वास भरिए और श्वास छोड़ते हुए कमर से धीरे धीरे आगे झुकें। कोशिश करें हिप्स ना उठें, एड़ियों से लगातार सटे रहें। फिर भी अगर किसी के उठ रहे हैं थोड़े बहुत, कोई बात नहीं। गर्दन पीछे से पीछे रहेगी, ठुड्डी सामने तनी रहेगी। जैसे जैसे पेट में गैप बनता है वहां पर हमारी मुट्ठी अंदर की ओर धंसती हुई जाए। सामान्य श्वास में रुक जाएं। इस क्रिया से हमारे लीवर पर, पैनक्रियाज पर विशेष असर आता है। पैनक्रियाज स्वस्थ होंगी, इंसुलिन आपका सही मात्रा में बनेगा, इंसुलिन सही मात्रा में बनेगा, डायबिटीज की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी, कभी नहीं आएगी। पता होना चाहिए हमें आसन का लाभ, पता होना चाहिए क्यों हम ऐसा कर रहे हैं। और बंद आंखों में जुड़िए, महसूस कीजिए कि मेरी पैनक्रियाज पर बहुत अच्छा असर आ रहा है। थोड़ा ज़्यादा देर रुकते हैं इस आसन में। धीरे धीरे आएंगे वापिस, बिल्कुल आराम आराम से, सहजता से वापिस आएंगे, मुस्कुराते हुए वापिस आएंगे। इसी का एक दूसरा आसन करते हैं, नाभि वज्रासन। बाईं हथेली को नाभि के ऊपर ढक लें और दाईं हथेली बाईं हथेली के ऊपर ढक लें। कब बन जाएगा जी? गहरा लंबा श्वास भरिए और श्वास छोड़ते हुए पुनः आवर्ती को रिपीट करें। फिर से एक बार कमर से झुकिए। अब स्थिति थोड़ी चेंज हो गई, पहले हमने मुट्ठी बनाकर किया था, अब की बार हथेली का कप बनाकर कर रहे हैं।
नाभि अपने स्थान पर भी रहती है और पिछले आसन के सारे लाभ आपको मिल रहे हैं। कोशिश करें गर्दन को लगातार हल्का हल्का पीछे की ओर तान के रखें। सामान्य श्वास बंद आंखों में जुड़ना अपने शरीर के साथ। धीरे धीरे आ जाएंगे वापस, आराम आराम से वापस आ जाएं। पुनः एक बार वज्रासन में बैठ जाइए, रिलैक्स। यहीं से पेट के बल आ जाइए, शिथिल आसन दाईं ओर, इसको बाल आसन भी बोलते हैं। राइट साइड के अंग हमारे सीधे रहेंगे, लेफ्ट साइड के अंग हमारे मुड़ जाएंगे। शरीर को बिल्कुल ढीला छोड़ना, क्रिया में रुकने से हाई बीपी वालों को काफ़ी हेल्प मिलती है, लाभ मिलता है। चलिए जी, अब हम करने जा रहे हैं शलभ आसन। बहुत ही बढ़िया आसन है और सुक्रम पाल जी का तो ये आसन देखने वाला है, हमारे युवा साथियों से भी बहुत बहुत बढ़िया होने वाला है। सब देख देखेंगे, अगर एक बार देख भी लेंगे, जब अगर आप कर कर भी लेंगे। ठुड्डी आसन पर दोनों पांव मिले हुए, दोनों हथेलियां जंघाओं के नीचे, मन बनाएंगे, श्वास भरते हुए दोनों पांव बगैर घुटना मोड़े धीरे धीरे ऊपर उठा दें। आराम आराम से उठाइए जी। कोशिश करें घुटने भी उठें, जंघाएं भी उठ जाएं और फिर उसके बाद सामान्य श्वास में रुक जाएं जी। ये देखिए जी, बहुत ही बढ़िया जी, वाह जी वाह सुक्रमपाल जी, कितना बॉडी के ऊपर सुंदर कंट्रोल, बहुत बढ़िया कर रहे हैं जी, बहुत ही बढ़िया कर रहे हैं आप सब लोग। करना है जी आपने, फायदा करने से ही होगा। कमर के ऊपर बहुत सुंदर इसका प्रभाव, सर्वाइकल ठीक, क्योंकि ठुड्डी आसन पर लगी हुई है। रुकना लेकिन क्षमता के हिसाब से जी। वेरी गुड, वेरी गुड जी, बहुत बढ़िया जी, बहुत ही सुंदर साधना का प्रदर्शन।
धीरे धीरे बिल्कुल आराम आराम से सहजता से वापस आएंगे। पांव के पटकने की आवाज़ नहीं आएगी बिल्कुल भी। शिथिल आसन बाईं ओर लेफ्ट साइड में, बाईं भुजा बाईं टांग सीधी, दाईं भुजा दाईं टांग मुड़ी हुई। सामान्य श्वास में अपने आप को विश्राम दीजिए, लगातार मुस्कुराते रहिए। कोई देखे ना देखे, लेकिन साधना आपकी ऐसी हो, हर आसन के बाद आपको विशेष अनुभूतियां हो। पुनः एक बार मन बनाएंगे, एड़ी पंजे मिलाएं, राइट साइड में करवट लेकर पीठ के बल आ जाएं। चलिए जी, एक बार हम प्रतिदिन करते हैं। दोनों हाथ अपने सर के नीचे रखिए एक बार, दोनों पंजे तानिए और श्वास भरते हुए दोनों पांव को धीरे धीरे 90 डिग्री पर उठाइए। कोशिश करिए जी, 90 डिग्री पर करिए करिए करिए। बहुत बढ़िया, वेरी गुड जी। पंजे को तानिए और धीरे धीरे एड़ियों को आसन के निकट लेकर आइए। आसन से छूना नहीं, और फिर से लेकर जाएं ऊपर। जो छूना चाहे छू सकते हैं, लेकिन क्षमता को ध्यान में रखकर 3 से 4 आवर्तियां करें जी अपने आप। एड़ियों को आसन के निकट ले जाना और बड़ी सहजता से पुनः 90 डिग्री पर लेकर जाना। बंद आंखों में नाभि के ऊपर ध्यान को केंद्रित करें। मोटापा जल्दी खत्म होता है जी। बहुत ही बढ़िया आसन है, देखने में पुनः इसको बड़ा सरल लग रहा है। आवर्ती को पूरा करते हुए आएंगे वापिस। एड़ी को इतनी आराम से रखें कि खुद को भी आवाज ना आए। हाथों को आगे ले लें। सामान्य श्वास, विश्राम, मुस्कुराते रहें सामान्य श्वास में। मरकट आसन, एड़ी पंजे मिलाएं, दोनों पांव को इकट्ठा मोड़ें, एड़ियों को शरीर के निकट ले आएं, दोनों हाथ दाएं बाएं फैला दें।
वेरी गुड। प्रारंभिक स्थिति बहुत बढ़िया बन गई है। अब श्वास भरते हुए दोनों घुटनों को ले चलें राइट साइड में और गर्दन को ले चलें लेफ्ट साइड में। साथ साथ भुजाएं लगातार खिंची रहेंगी, घुटने के ऊपर घुटना, एड़ी के ऊपर एड़ी, अंगूठे के ऊपर अंगूठा, दोनों घुटने जैसे मिलकर के एक हो गए हों, ऐसा आपने स्थिति को बनाना है। ऊपर वाला घुटना उठने का प्रयास करता है, लेकिन आपने उसको लगातार प्रेस करना है। सामान्य श्वास में रुकना है आपने। रुकिए जी, रुकिए। पांचों उंगली लगातार मिली हो। बहुत बढ़िया जी, बहुत ही सुंदर साधना आपके सामने। कमर के लिए बहुत ही सुंदर स्थिति है ये। रीढ़ की विशेष स्थिति बनकर आपके रीढ़ के सारे दोष समाप्त हो रहे हैं। बहुत शानदार जी। श्वास छोड़ते हुए धीरे धीरे मध्य में आएंगे, मुस्कुराते हुए आएंगे। एक बार एड़ियों को निकट से निकट कर सकते हैं, करना चाहिए आपको। फिर से श्वास भरते हुए दोनों घुटने लेफ्ट साइड में, साथ साथ गर्दन राइट साइड में। करिए जी, करिए। पुनः घुटने से घुटने को दबाइए, गर्दन को भी राइट साइड में ले जाना है। कोशिश करनी है कि मेरा कान आसन को स्पर्श करे, लेकिन झटका नहीं देना जी। कोशिश करनी है बस केवल आपने। बहुत बढ़िया, बहुत ही सुंदर। धीरे धीरे आएंगे मध्य में, घुटने भी साथ साथ, गर्दन भी साथ साथ। पुनः एक बार हाथों को आगे ले लें, पांव को खोल दें, रिलैक्स, सामान्य श्वास।
आज का आखिरी आसन करने जा रहे हैं, सेतुबंध आसन। सभी प्रयास करेंगे, लेकिन क्षमता को ध्यान में रखकर करेंगे। एड़ी पंजे मिला लें, दोनों हाथ, दोनों पांव फिर से एक साथ मोड़ें, दोनों हाथों से टखनों को पकड़ लें, एड़ी को पकड़ लें। सही करेंगे, गलत नहीं करेंगे, बस हमेशा यही आपका टारगेट होना चाहिए। दोनों टखने पकड़ में आ गए और अब श्वास भरते हुए मध्य भाग को उठाएंगे, धीरे धीरे उठाएंगे। पहले अपने हिप्स को उठाएंगे, फिर अपनी कमर को उठाएंगे, अंत में चेस्ट को उठाएंगे और सामान्य श्वास में रुक जाएंगे। बहुत बढ़िया जी, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड जी, वाह जी वाह सुक्रमपाल जी, इतना बढ़िया आपके सारे पोस्चर्स। सेवेंटी प्लस की उम्र में देखिए इतनी बढ़िया साधना आपके सामने, बहुत बढ़िया। रुकना है जी आपने भी, आज की वीडियो को आपने देखना है जी। और जो लोग कहते हैं कि जी हमारी एज हो गई, हम कर नहीं सकते, उनके लिए आज की साधना जरूर देखनी बनती है। बहुत बढ़िया, देखिए दोनों की कितनी सिमेट्री, कितनी बढ़िया स्थिति है। मुस्कुराते हुए धीरे धीरे आएंगे वापस, सहजता से वापस आएंगे जी। पूरी तरह वापस आने पर पाँव को सीधा कर दें, हाथों को ढीला छोड़ दें। शवासन दोनों पाँव में करीब एक से डेढ़ फीट की दूरी हो, सुविधा के हिसाब से हो। दोनों हाथ शरीर से हटे हुए हों, थोड़ा सा अलग हों, आधा फीट के करीब। उंगलियां ढीली हो जाए। अब अब आपने कोशिश नहीं करनी कि मेरी उंगलियां आपस में टच करें, इतनी ढीली कि अपने आप हल्की सी उंगली मुड़ जाए। और मन की आंखों से अपने शरीर का मानसिक अवलोकन करेंगे। देखें कहाँ पर प्रभाव आया, कौन से आसन से किस अंग को लाभ प्राप्त हुआ। यात्रा प्रारंभ करें पांव से सर की ओर।
ईश्वर से एक ही प्रार्थना हो कि हे ईश्वर, साधना हमारी प्रतिदिन हो, सर्दी का, गर्मी का, बरसात का कोई भी असर नहीं हो, तीन सौ पैंसठ दिन हमारी साधना चले प्रभु। कल भी जुड़ेंगे, समय से जुड़ेंगे, स्नान करके जुड़ेंगे। सुंदर संकल्प के साथ एड़ी पंजे मिलाएं, अपने दाहिनी ओर राइट साइड करवट लें और उठ करके बैठ जाएं जी। चलिए जी, मस्ती भरी हंसी हमारे युवा साथियों के साथ। देखिए, दिमाग से आदमी जो है बूढ़ा होता है। अगर दिमाग में आपने सोच लिया कि हम जवान हैं, स्वस्थ हैं, तो फिर उम्र का कोई फर्क नहीं पड़ता जी। आइए मस्ती भरी हंसी प्रारंभ करें। <laughs> हंसते जाएं। <laughs> आज की अंतिम आवर्ती। <laughs> शांत, आप बिल्कुल शांत भाव से बैठ जाएं। आइए सुंदर प्राणायाम का अभ्यास करेंगे। बहुत बढ़िया बढ़िया आपने आसन किए, इससे आपने अपने सुंदर स्थूल शरीर को प्रभावित किया। अब जो है हम प्राणायाम द्वारा अपने सूक्ष्म शरीर को प्रभावित करेंगे। हमेशा की भांति आइए शुरुआत करेंगे भस्त्रिका प्राणायाम से। सर्दी का मौसम है अभी, दो तरह के भस्त्रिका प्राणायाम हम प्रतिदिन आपको करा रहे हैं जी। तो उसमें से पहला भस्त्रिका प्राणायाम, दोनों हाथों को लेकर जाएं आकाश की ओर, आकाश की ओर लेकर जाएं, पांच उंगलियां खोल दें, पांच उंगलियां खोल दें। और अब शक्ति लगाकर झटके से हाथों को नीचे लेकर आएंगे, मुट्ठी बंद करेंगे, फिर से ऊपर करते जाएं। बीस से पच्चीस आवर्ती करेंगे, लेकिन अपनी क्षमता को ध्यान में रखकर करेंगे।
आवाज आएगी जी श्वास छोड़ने की भी, और श्वास भरें तब भी थोड़ी आवाज हो। करिए जी। कमर को सीधा रखकर करें, गर्दन को सीधा रखकर करें। जो पद्मासन लगाकर कर सकें पद्मासन लगाकर ही करें। गर्मी आ रही है जी, बहुत बढ़िया से आपके फेफड़े प्रभाव में हो रहे हैं, बहुत बढ़िया से आपकी श्वसन प्रणाली प्रभाव में आ रही है। आवर्ती को पूरा करते हुए शांत, सामान्य श्वास, बिल्कुल रिलैक्स हो जाएं जी। लगातार मुस्कुराते रहें जी। महसूस करें शरीर में आई हुई गर्मी को। चलिए जी, भस्त्रिका प्राणायाम का दूसरी स्थिति करेंगे, दूसरी तरह से करेंगे। फिर से एक बार मन बनाएंगे, दोनों हाथ पलटकर घुटनों पर रहेंगे अब की बार। रीढ़ गर्दन फिर से सीधी है, शरीर में हिलडुल कम से कम होगा जी। अब की बार आपने मूलबंध लगाकर करनी है क्रिया। भरने में भी शक्ति, छोड़ने में भी शक्ति, शरीर ना हिले। शुरू करें जी। आवर्ती को पूरा करते हुए शांत, शांत अवस्था, सामान्य श्वास, आंखें नहीं खोलेंगे। पुनः महसूस करें पूरे शरीर में गर्मी का एहसास, प्राण शक्ति का सर्जन कर रहे हैं आप इस सुंदर अमृत वेला में।
इन सर्दियों में अगर आपने लगातार साधना की, पूरे मन से साधना की, तो जीवन भर आप योग से जुड़े रहेंगे और किसी भी मौसम से आप प्रभावित नहीं होंगे। मौसम के बदलने से होने वाले रोगों से दूर रहेंगे। सामान्य श्वास, लगातार खुशी, प्रसन्नता चेहरे पर, मुस्कान होठों पर, बार बार ईश्वर का आभार व्यक्त करें, बार बार अपने गुरुजनों का, अपने माता पिता का आभार व्यक्त करें। कपाल भाती प्राणायाम, दोनों हाथ पलटकर घुटनों पर, रीढ़ गर्दन सीधी, पुनः मूलबंध लगाकर की जाने वाली क्रिया, धीरे धीरे श्वास को बाहर छोड़िए, आनंद पूर्वक धीरे धीरे श्वास को भर लीजिए और शक्ति लगाकर दोनों नासिकाओं से श्वास को बाहर फेंकें, नेचुरल रूप से आने दें, पुनः शक्ति लगाएं, बाहर फेंकें। करते जाएं जी। श्वास के छोड़ने में आपने शक्ति लगानी है, प्रयास करना है, लेकिन श्वास के भरने में कोई भी कोशिश ना हो। नेचुरल रूप से अपने आप भरने दें, लेकिन चेहरे पर कोई भी सिकन नहीं आए, बिल्कुल भी जी, कोई तनाव नजर नहीं आए। योग में तनाव का कोई काम नहीं, लगातार खुशी का एहसास। करते जाएं जी, करते जाएं। बहुत ही बढ़िया कर रहे हैं आप सब लोग। करते जाएं, करते जाएं।
करिए जी, करिए। कपाल भाती प्राणायाम करने से हमारे फेफड़े जो है वो स्वस्थ होते हैं, हृदय के ऊपर असर आता है, पेट के सारे आंतरिक अंग प्रभाव में आते हैं, चेहरे के ऊपर चमक आती है। करते जाएं जी, बहुत बढ़िया। करिए जी, करिए, करने से ही फायदा होगा। जब श्वास को छोड़ें, पेट को आपने साथ साथ सिकोड़ना है अंदर की ओर। नए साथी बीच में थकावट महसूस करें, विश्राम करके फिर से शामिल हों। कमर ना झुके जी, गर्दन ना झुके, कमर सीधी रहेगी। सातों चक्रों में प्राण शक्ति का सर्जन होगा। एक ही बार में अधिकाधिक श्वास को बाहर छोड़ें, बाह्य कुंभक में रुक जाएं। श्वास को बाहर रोक देना बाह्य कुंभक कहलाता है। साथ में त्रिबंध लगाएं, जिनसे त्रिबंध ना लगे मूल बंध तो अवश्य लगाएं। त्रिबंध खोलते हुए शांत, आंखें कोमलता से बंद हैं, सुंदर अनुभूति, लगातार खुशी का एहसास, रोम रोम प्रफुल्लित। श्वास को बिल्कुल सामान्य होने दें। अनुलोम विलोम का अभ्यास करेंगे जी। अल्टरनेट ब्रीदिंग। लेफ्ट हैंड ज्ञान मुद्रा में, राइट हैंड की प्राणायाम मुद्रा बनाएं। अंगूठे को रखें दाईं नासिका पर, अनामिका को रखें बाईं नासिका पर। अनामिका को हटाते हुए लेफ्ट साइड से बिना आवाज किए श्वास को भरें। राइट साइड से श्वास को धीरे धीरे बाहर करें।
फिर राइट साइड से श्वास को भरें, लेफ्ट साइड से श्वास को बाहर करें। ये एक आवृत्ति हुई, सुंदर आवृत्तियों को रिपीट करते जाएं। सबसे सरल, सबके लिए सुलभ, लेकिन बहुत ही इफेक्टिव प्राणायाम। इम्यूनिटी को बढ़ाने वाली क्रिया है ये। अगर हमारी इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी, रोगों से लड़ने की क्षमता होगी हमारे अंदर, तो सभी रोगों से दूर रहेंगे। चाहे वो मौसम के बदलने वाला रोग हो, बुखार हो, खांसी हो, बीपी हो, हर रोग से हम दूर रहेंगे। करते जाएं जी, लगातार खुशी, पूरा ध्यान आते जाते श्वासों पर हो। श्वास की आवाज़ भरने की या छोड़ने की खुद को भी ना आए। बाएं से भरना, दाएं से छोड़ना, दाएं से भरना, बाएं से छोड़ना। ज्ञान मुद्रा की स्थिति में अंगूठा और पहली उंगली मिली हुई, बाकी तीनों उंगलियां सीधी तनी हुई। बहुत बढ़िया, बहुत ही सुंदर साधना का प्रदर्शन आपके सामने। कितनी सहज साधना, पूरी तरह इस प्राणायाम में खो जाएं। हर आवृत्ति में ईश्वर का एहसास हो, हर श्वास को ईश्वर का सुंदर उपहार समझें। बाईं ओर से, लेफ्ट साइड से श्वास को छोड़ते हुए आवृत्ति को पूर्ण करेंगे। शुरू हमने बाईं ओर से किया था, खत्म भी बाईं ओर से ही करेंगे। हाथ वापस ज्ञान मुद्रा में आ जाएंगे, आंखें नहीं खोलनी। सुंदर एहसास, सुंदर अनुभूति, सामान्य श्वास। कुछ साधकों की कमर गर्दन झुक जाती है, अपने आप ध्यान रखें जी। केवल योगाभ्यास के दौरान ही नहीं, पूरे दिन आप कोशिश करें हम कमर को, गर्दन को सीधा रखकर ही चलें, सीधा रखकर ही बैठें।
आज का अंतिम प्राणायाम करेंगे भ्रामरी प्राणायाम। माइंड के लिए बहुत बढ़िया, अनिद्रा रोग को खत्म करने के लिए बहुत बढ़िया। आगे की दोनों उंगलियां अपनी आंखों पर ढक लेंगे कोमलता से। नीचे की दोनों उंगलियां, मतलब चार उंगलियां लिप्स के ऊपर, चार उंगलियां आंखों के ऊपर। पांच आवर्तियां करेंगे इसकी। अंगूठे से कानों को बंद करें और सुंदर गुंजन प्रारंभ करें। माइंड, माइंड को वाइब्रेट करना है आपने। आवर्ती को पूरा करते हुए शांत। दोनों हाथ पुनः ज्ञान मुद्रा में, पुनः रीढ़ गर्दन सीधी है। महसूस करें माइंड पर आए हुए प्रभाव को। बच्चे इसका अभ्यास करें, उनकी बुद्धि शार्प होती है। बुजुर्ग इसका अभ्यास करते हैं, तनाव दूर होता है, नींद बढ़िया आती है और जो भूलने की बड़ी उम्र में जो शिकायत रहती है वो दूर हो जाती है। बहुत सुंदर सुंदर आपने प्राणायाम का अभ्यास किए। आइए कुछ देर प्रभु का ध्यान करें, उस परम पिता परमेश्वर का ध्यान करें, उसके सुंदर नाम का गुणगान करें। सब मिलकर मेरे साथ ओम की सुंदर ध्वनियाँ करेंगे, पूरे परिवार के साथ करेंगे। दोनों हाथ ज्ञान मुद्रा में अथवा ब्रह्मांजलि मुद्रा में रख सकते हैं। बाईं हथेली पे दाईं हथेली नाभि के निकट, सहज अवस्था। भरें श्वास।
शांत शांत अवस्था, मन ही मन ओम का जाप चलता रहे। हर श्वास पर श्वास में ओम की ध्वनि हो, ऐसा प्रतीत हो चारों दिशाओं में ओम का गुंजायमान हो रहा हो। बहुत ही सुखद एहसास, लगातार मन मन मुस्कान होठों पर। श्रीमान सुक्रम पाल जी आज हमारे साथ जुड़े हैं अपनी धर्मपत्नी के साथ। कितनी बढ़िया साधना आपके सामने करके दिखाई। हर एक आसन आपने देखा, बाद में भी देखें, और इनकी आवाज़ भी बहुत बढ़िया है। पिछली बार भी इन्होंने कुछ लाइनें सुनाई थी, तो आज फिर इनसे एक बार रिक्वेस्ट करूंगा कि कुछ सुंदर कोई भजन, कोई उसका मुखड़ा कुछ हमारे को सुनाएं। श्रीमान सुक्रम पाल जी, आज वायर जो है वो घर पर रह गया, मेरे पास नहीं है, लेकिन इनकी आवाज़ बहुत बुलंद है, वैसे ही आवाज़ आ जाएगी।
एक गीत के द्वारा भगवान से प्रार्थना करते हैं। यही अभिलाषा है भगवान, यही अभिलाषा है भगवान। प्रातः साए नित नियम से गाए तेरा गान, यही है अभिलाषा भगवान, यही है अभिलाषा भगवान। वेदों का पथ भूल न जाए, वेदों का पथ भूल न जाए, सत्य अहिंसा को अपनाए, सत्य अहिंसा को अपनाए, सत्य सत्य धर्म अधर्म की हो जाए पहचान, यही है अभिलाषा यही है
भगवान, अभिलाषा भगवान।
प्रातः साए नित नियम से गाए तेरा गान, यही है
अभिलाषा भगवान, यही है अभिलाषा भगवान।
मन में भाव बुरे नाए, मन में भाव बुरे नाए, पाप कर्म ना होने पाए, पाप कर्म ना होने पाए, किसी तरह का लेश मात्र भी हो न हमें अभिमान, यही है
अभिलाषा भगवान, यही है अभिलाषा भगवान।
प्रातः साए नित नियम से गाए तेरा गान, यही है अभिलाषा भगवान, यही है अभिलाषा भगवान। दुखी जनों के बने सहाई, दुखी जनों के बने सहाई, देश धर्म की करे भलाई, देश धर्म की करे भलाई, लड़ते लड़ते धर्म लड़ाई, हो जाए बलिदान, यही है
अभिलाषा भगवान,
यही है
अभिलाषा भगवान।
प्रातः साए नित नियम से गाए तेरा गान, यही है अभिलाषा भगवान, यही है अभिलाषा भगवान। संकट में ना कभी घबराए, संकट में ना कभी घबराए, साहस कर बढ़ते ही जाए, साहस कर बढ़ते ही जाए, डरे नहीं नर देव बने हम, आर्य निडर बलवान, यही है
अभिलाषा भगवान,
यही है अभिलाषा भगवान। प्रातः साए नित नियम से गाए तेरा गान, यही है
अभिलाषा
भगवान, यही है अभिलाषा भगवान।
वाह जी वाह, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही सुंदर भजन, इतनी सुंदर आवाज, इतने सुंदर भाव, बहुत ही आनंद आ गया। समय का अभाव है, समय को देखते हुए आइए अब कक्षा को हम विराम देते हैं। एक लंबी ओम ध्वनि होगी, उसके बाद शांति पाठ। सभी का साथ चाहिए। दोनों हाथ ज्ञान मुद्रा में, रीढ़ गर्दन सीधी, आंखें कोमलता से बंद। गहरा लंबा श्वास लेंगे ओम ध्वनि के लिए। ओम दौ शांति अंतरिक्ष शांति पृथिवी शांतिरापा शांतिरोषधया शांति वनस्पतया शांतिर्विश्वे देवा शांतिर्ब्रह्म शांति सर्वगं शांति शांतिरेव शांति श्यामा शांतिरेधि। ॐ शांति शांति शांति।
मुस्कुराते हुए दोनों हाथों का बंद आंखों में घर्षण कीजिए। जो विशेष योगिक ऊर्जा उत्पन्न होगी उसे अपने पूरे शरीर पर, मुखमंडल पर धारण कीजिए और बहुत कोमलता से नेत्रों को खोलें। आज के आनंद के लिए प्रभु का फिर से एक बार विशेष धन्यवाद और श्रीमान सुक्रम पाल जी का धर्मपत्नी सहित बहुत बहुत धन्यवाद। इनकी सुंदर वाटिका में आज हम आए हुए हैं। इनका पूरा परिवार भी में जुड़ा हुआ है। तो आ जाओ बेटा आप भी एक बार, मैं चाहूँगा
अपने जूते उतार के न, वो, वो, पद्मासन लगा के झूल के दिखा।
कोई भी नहीं आ, आ जाओ बेटा एक बार, आओ आओ जल्दी से आओ बेटा।
यहाँ जल्दी आओ,
ये देखिए ये इनका पूरा परिवार
पद्मासन लगाओ,
यहाँ पे योग से जुड़ा हुआ है। ये देखिए कितनी बढ़िया से
झूल के दिखाओ, उठाओ अपने शरीर को।
पूरे स्पोर्ट्स से जुड़े हुए हैं। इनकी जो पोती है वो भी बहुत बढ़िया वॉलीबॉल की प्लेयर है और घुड़सवारी भी आती है उसको। और ये आप बेटा क्या कर रहे हो? आप वॉलीबॉल, वेरी गुड। ओ भाई वेरी गुड, क्या बात है। ये देखिए चक्रासन करके दिखा दिया जी बच्चों ने तो, वेरी गुड। ये देखिए, तो देखिए अगर परिवार में एक मुखिया अगर जुड़ता है तो सारे लोग जुड़ जाते हैं। और आप देख सकते हैं इतनी एज में भी इनकी साधना जो है हमारे युवा साथियों से बिल्कुल भी कम नहीं थी। वेरी गुड बेटा, धीरे धीरे वापस आ जाओ, आराम से वापस आ जाओ।
क्या बात है, शाबाश, बहुत बढ़िया बेटे, बहुत बढ़िया।
और ये देखिए इसने पद्मासन लगा रखा है। क्या नाम है बेटा?
श्रेष्ठ
श्रेष्ठ। और ये सगुन सृष्टि, अच्छा हाँ वो सगुन, वो प्रगति।
सृष्टि, ये शगुन, वो प्रगति।
और आज हम सगुन वाटिका के अंदर आए हुए हैं। देखिए जी कितनी बड़ी ये वाटिका है और ये सगुन वाटिका और सगुन हमारे साथ बैठी हुई है। वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया। और आपको कैसा लगा जी? बढ़िया लगा? और ये हमारे साथ लगातार लॉकडाउन से जुड़े हुए हैं। वैसे तो लगातार जुड़े हुए हैं, जब भी मैं आता हूँ यहाँ पे अपने होम टाउन पेरेंट्स के पास, हमेशा इनकी क्लास में जाने का मुझे जो है सौभाग्य प्राप्त होता है। बहुत अच्छा लगता है, पूरी क्लास इनकी बहुत बढ़िया चल रही है, बहुत ही अच्छे से सुंदर साधना चल रही है जी। ठीक है जी, आज आपका और दो तीन मिनट एक्स्ट्रा देने के लिए सबका बहुत बहुत धन्यवाद। कल फिर ठीक मिलते हैं पौने छः बजे, समय से जुड़ना। बहुत बहुत धन्यवाद जी।